नमबर 7 देखिए, 7 नमबर में यहाँ पर देखिए, दियाओ एक्वेशन 2X प्लस का 3Y एक्वाल टू 10 और सेकेंड एक्वेशन दिया है, X प्लस का 6Y एक्वाल टू में 4, यहाँ से देखिए, हमनों D के वाई रू कहा लेंगे, X और Y के कोफिसिन को टू टू टर्मिन हांट अब चले D1 निकालते हैं, तो D1 क्या हो जाएगा, तो इसी में क्या करेंगे, फर्स्ट वाले जो कॉलम में इलिमेंट देख रहे हैं, इसके जगा पर यह कॉंसेंट आ जाएगा, 10, 4, 3, 6, यानि इसका वैलू यही पर निकाल लेते हैं, क्या हो जाएगा आपका, 60 माइनस क टू यानि आजाएगा, 48, यही नहो जाएगा, 48 हो जाएगा, यहाँ पर चलिया, अब देखिए, D2 का वैलू क्या हो जाएगा, तो D2 का वैलू, इसी में D वाले वैलू में क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग सेकेंड वाले कॉलम कॉटा करें, इसके जगा पर यह यानि किया जाएगा आपका 8 माइनस का 10, 8 माइनस का 10, माइनस का 2 हो जाएगा, तो अब यहाँ पर लिख सकते हैं, X का वैलू, D1 वाई में D, और Y का वैलू, D2 वाई में D, यानि X का वैलू क्या हो जाएगा, यहाँ पर, 48 और वाई में D का वैलू 9, और Y का वैलू यहाँ पर हो जाएगा minus का 2 और y में 9 चलिए तो यहाँ पर अगर 3 से इसे काटेंगे तो 3 जा 9 और 3 से इसे काटेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 16 तो यानि 16 by 3x का value और y का value minus का 2 by 9 हो जाएगा समझ गया चलिए